हेलो स्टूडेंट, फाइनली एसएससी की ओर से एक बड़ी अपडेट है। एसएससी ने सीएचएसएल जो आपके सेकेंडरी लेवल की एग्जामिनेशन है 2022 के लिए उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आज की इस वीडियो में इसी पर बात करूंगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा इससे रिलेटेड, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हो मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, यहाँ पे सभी अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। आज स्टूडेंट बात कर लेते हैं आपकी SSC C CHSL notification के बारे में जो यहाँ पर 2022 के लिए जारी किया गया है एसएससी की ओर से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल नोटिफिकेशन के बारे में कुछ विशेष पॉइंट आप सभी को बता दें। आपका जो नोटिफिकेशन है 6 दिसंबर 2022 को जारी कर दिया है एसएससी की ओर से combine higher secondary plus two level examination 2022 के लिए। एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट्स हैं वो आपकी 6 दिसंबर 2022 से लेकर आपकी 4 जनवरी 2023 तक रहने वाली हैं। इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में कुछ अन्य डिटेल हैं जैसे last date and time for receipt of online application, वो आपकी 4 जनवरी तक रहेगा। इसके अलावा जो आपकी फ़ीस है जो आप पे करते हैं जिसे ऑफलाइन चालान कहते हैं, उसकी जो डेट रहेगी, टाइमिंग रहेगी, वो यहाँ पे मेंशन है। इसके बाद में जो ऑनलाइन फ़ीस मेकिंग का प्रोसेस है उसके लिए आप 5 तारीख तक कर सकते हैं। और जो लास्ट डे रहेगा, अगर बैंकिंग की वर्किंग आवर रहती है तो उस ड्यूरेशन में आप 6 तारीख तक अप्लाई कर पाएंगे। ये ओनली फीस के लिए है। इसके बाद में date of window for application correction, तो उसके लिए जो विंडो ओपन रहेगी यानी कि जिसमें आप अपने फॉर्म में कोई भी करेक्शन है उसे कर पाएंगे, वो आपकी रहेगी 9 जनवरी से लेकर 10 जनवरी के बीच में, यानी कि एक दिन का आपको पूरा टाइम मिलेगा जिसमें आप अप्लाई कर पाएंगे जो भी करेक्शन आपको करनी है। अब आते हैं मेन मुद्दे पर कि आपके एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, टीयर 1 और टीयर 2। देखिए टीयर 1 की यहाँ पे घोषणा हो चुकी है। टीयर 1 के आपके एग्ज़ाम फरवरी मार्च 2023 में होने जा रहे हैं, अभी निश्चित डेट आनी बाकी है। इसके अलावा टीयर 2 के जो एग्ज़ाम है उसके लिए नोटिफाई किया जाएगा, जल्दी ही आपको उसका भी नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। खैर आगे बात करते हैं इसमें। ओके, अब यहाँ पे बात आती है अगर आप जॉब में अप्लाई कर रहे हो तो कोई ना कोई, अ, पे स्केल भी अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पे जो लोअर डिवीज़न क्लर्क यानी कि एलडीसी की, और यहाँ पे बात करें आपके जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जैसे कि पे स्केल की बात करें तो वो आपका रहने वाला है 19,900 से लेकर 63,200 के बीच में, जो आपका पे लेवल 2 रहेगा। डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो इसमें भी अच्छा खासा पे लेवल है, 25,000 से लेकर 81,000 तक आपका रहेगा। लेवल 5 की बात करें तो इसमें 29,200 से लेकर 92,300 तक रहेगा। इसके बाद में आपका data entry operator grade A की बात करें तो इसका पे स्केल भी काफ़ी ठीक है और अमूमन कुछ की आपको देखने को मिलेंगे, जैसे पे स्केल, अ, 4 आपको सेम है और पे स्केल 5 में ज़्यादा अच्छी आपका पे देखने को मिलता है।
अब ओवरऑल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे टेंटेटिव जारी किया गया जो कि आपकी साढ़े चार हज़ार वैकेंसीज यहाँ पे अनुमानित की जा रही हैं। इसमें आपका रिजर्वेशन भी यहाँ पर रहेगा, जैसे एस सी, एस टी और अदर ओ बी सी भी में ही आ जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे ई डब्ल्यू एस और ई एस एम, इसके अलावा पी डब्ल्यू डी, ये सभी आपके यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे कुछ और कंडीशन है जो आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। इसके अलावा नेशनैलिटी की बात करें तो आप इंडियन होने चाहिए। इसके अलावा नेपाल के हैं, भूटान के हैं, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए भी यहाँ पे कुछ और कंडीशन आपको रीड आउट करनी है। बाकी एज लिमिट भी आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हैं कि आपकी जो एज है वो अट्ठारह से सत्ताईस ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाता है। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर से, ओ बी सी के लिए थ्री ईयर, पी जो आपका अनरिजर्व है पी डब्ल्यू बी डी के लिए आपका टेन ईयर्स है। इसके अलावा ओ बी सी अगर आपका है तो थर्टीन ईयर हो जाएगा, एस सी एस टी है तो फिफ्टीन ईयर आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन के लिए आपका थ्री ईयर है एंड डिफेंस पर्सन है तो उसके लिए भी थ्री ईयर है, और डिफेंस पर्सनल डिसेबल है तो आपकी एट ईयर से S C S T category के अंदर। तो आपकी कुछ इस प्रकार से ये बाकी अन्य चीज़ें हैं जो आपको रीड आउट कर लेनी है। ओवरऑल चीज़ों की बात करें कि आपकी और क्या रहने वाला है, तो जैसे कि मैंने बताया टीयर टू की अभी घोषणा होनी बाकी है, उस पर भी हम जल्दी ही बात करेंगे। जैसी ही आपकी अनाउंसमेंट आती है इसको लेकर भी, उस पर भी हम जल्दी ही बात करेंगे। बाकी यहाँ पे कुछ एसेंशियल चीज़ें हैं, जैसे आपकी क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए किसी भी एक रिकॉग्नाइज बोर्ड से, चाहे सी बी एस ई हो या फिर यूपी बोर्ड हो, जो भी रिकॉग्नाइज हो उस बोर्ड से आपकी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए या फिर यूनिवर्सिटी। ओके, इसके बाद में अप्लाई कैसे करना है इस पर बात कर लेते हैं। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म एसएससी की वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहाँ से आप सिंपली अप्लाई कर पाएंगे। जैसे प्रीवियस प्रोसीजर रहा है वही आपका यहाँ पे भी रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस आपकी hundred rupees as usual similar है, इसमें कोई बदलाव नहीं है आपके लिए। बाकी विंडो ऑफ करेक्शन के बारे में बता चुका हूँ। एग्जाम सेंटर उसकी लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, आप लोग यहाँ से चेक कर पाएंगे कौन-कौन से एग्ज़ाम सेंटर आपके रहने वाले हैं। अब यहाँ पे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, इस बार बदलाव देखने को मिले हैं। टीयर वन और टीयर टू के आप एग्ज़ाम्स के बारे में यहाँ पे देख रहे हैं, इस बार कुछ मुख्य बदलाव हैं। जैसे टीयर वन का जो पेपर है उसमें आपके चार पार्ट्स में डिवाइडेड रहेगा। पहला आपका इंग्लिश लैंग्वेज, जिसमें बेसिक नॉलेज आपकी टेस्ट की जाएगी।
नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपको अटेम्प्ट करने होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपके मैक्सिमम रहेंगे वो 25 हैं आउट ऑफ 50। जनरल इंटेलिजेंस की बात करें तो इसमें भी आपके 25 आउट ऑफ 50। क्वालिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें इसमें भी अगेन 25 out of 50। And general awareness की बात करें तो इसमें भी आपका सेम है। टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो 60 minutes, 80 minutes for candidate eligible है for scribe as para 1 and para 8.1 और पैरा 8.2। अब ये पैरा 8.1 और 8.2 आपके रिलैक्सेशन वाली बातें आ जाती हैं, वही चीज़ें हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको 20 मिनट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। खैर आगे बात करते हैं। टीयर 1 की बात करें तो इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होने वाले हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और आपका जो पेपर रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपको मिलने वाला है, तो इसमें भी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग आपकी 0.50 की रहेगी। अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत कर दें तो उसमें 0.50 आपका डिडक्ट होने वाला है। तो आपको जय माता दी बोल के और सभी पर तुक्का लगा के नहीं आना है। इसके बाद में आपका जो टीयर 2 का एग्ज़ाम है उसके बारे में बात कर ली जाए। सेक्शन 1 आपका मॉड्यूलेट रहेगा जिसमें मैथमेटिक्स एबिलिटी पूछी जाएगी। 30 क्वेश्चन आपको, अ, पार्ट 1 और मॉड्यूल 2 में भी 30 क्वेश्चन, 60 हो जाते हैं। ओवरऑल मार्क्स की बात करें तो 3 इंटू वन एटी आपके रहने वाले हैं और ये 1 आवर का टाइम ड्यूरेशन रहेगी। सेशन 2 और इसमें भी आपके सिमिलर बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज का रहेगा और जनरल अवेयरनेस का। ओवरऑल 60 क्वेश्चन अगेन 180 मार्क्स का रहेगा और ये 1 आवर 20 मिनट्स का आपका पेपर रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से ओवरऑल चीज़ें आपकी डिवाइडेड हैं। तो आपका पहला जो सेक्शन रहेगा वो आपका मॉड्यूल 1 जिसमें मैथमेटिकल एबिलिटी रहेगा 60 क्वेश्चन और रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस रहेगा। सेक्शन 2 की बात करें तो जिसमें आपका इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन है, जनरल अवेयरनेस है, अगेन 60 क्वेश्चन 40 20 180 मार्क्स के रहेंगे। सेक्शन 3 जो आपका मॉड्यूल 1 और मॉड्यूल 2 है जिसमें आपका कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा और टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, जो आपका फाइनल सिलेक्शन कैटेगरी में आ जाता है। तो कुछ इस प्रकार से आपका ओवरऑल एसएससी का इस बार पूरा प्रोसीजर रहने वाला है ज्वाइनिंग तक का। ओके, तो ये चीज़ें हैं जो आपसे पूछी गई हैं, जो बदलाव हैं वो मैंने आपको बताए। सिलेबस आपका यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, आप चाहेंगे तो इस पर भी कुछ और वीडियोस आपको आने वाले समय में मिल जाएंगी अगर आपकी ओर से रिस्पांस आता है। ये पहली बार है कि मैं एसएससी पर आपको अपडेट्स या वीडियोस प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपकी ओर से सही रिस्पांस आएगा तो इन पर और भी आने वाले समय में वीडियोस आपको मिलेंगी जो आपके एसएससी के एग्जामिनेशन पे काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। सो, इस वीडियो के माध्यम से आपको एसएससी से रिलेटेड नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी देनी थी। उम्मीद है आपको जानकारी मिल गई हो। वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। बाकी ऐसी और भी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।